हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। आज का वीडियो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, तो स्टार्ट टू एंड तक देखना, पॉइंट वाइज बनाया हो तो देखने में समझने में आपको आसानी होगी। गर्मियां बहुत ज्यादा हो चुकी है, हीट वेव चल रही है, अपना ख्याल रखिए और साथ ही ख्याल रखिए आपके प्यारे आईफोन का, जिसको आपने बहुत पैसे लगाकर जो है खरीदा है, या फिर आप आईफोन एंथुजियास्ट हो तो आपको इन टिप्स को फॉलो करना चाहिए ताकि आपका आईफोन भी जो है मेरे इस आईफोन 14 प्रो मैक्स के साथ 100% बैटरी हेल्थ पे रहे। देखिए अब इसकी सेटिंग्स में आपको लेके चलता हूँ और यहाँ पे बैटरी के अंदर बैटरी एंड चार्जिंग में हम जब चले जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं that it is still at 100% battery health. छह महीने सात महीने होने को आगे इस फोन को यूज करते हुए, और यहाँ पे जो है सेम कंडीशन में यूज करो जैसे आप यूज करते हो, लेकिन अपने टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करके मैं इसकी बैटरी हेल्थ अच्छी मेंटेन करके रख सकता हूँ। तो आप भी फॉलो कीजिए ताकि आपका आईफोन भी सेफ रहे। और आईफोन जो होते हैं zero to thirty five degree Celsius में ऑप्टिमम परफॉर्म करने के लिए डिजाइन होते हैं, लेकिन अभी आप जानते हैं कि चालीस डिग्री चला गया इंडिया में टेम्परेचर, तो किस तरीके से आप उसको अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं, ये मेरे आईफोन के समर टिप या डूज एंड डोंट जो है फॉलो कीजिए। टिप नंबर वन, आपके आईफोन की बैटरी को कभी भी थर्टी परसेंट से नीचे जाने मत दीजिए। जैसे ही वो थर्टी परसेंट पे पहुंचता है उसको चार्जिंग पे लगा दीजिए और उसको एटी परसेंट से ज्यादा चार्ज आप मत करो। आपने आजकल एक मैसेज भी देखा होगा कि आईफोन आपका बता रहा है आपको कि अस्सी परसेंट से ऊपर चार्ज नहीं कर सकता वो अपने आप को, क्योंकि यहाँ पे हीटिंग काफी ज्यादा है। तो ये वजह से ही एप्पल रेस्ट्रिक्ट करता है उसको समर्स में, खास करके जब हीट ज्यादा हो जाती है तो आप भी खुद से रेस्ट्रिक्ट कर लो। अगर आपका आईफोन अस्सी के ऊपर चार्ज भी हो रहा है तो अस्सी पे उसको हटा दो ताकि आपका आईफोन बेस्ट परफॉर्म करता रहे और उसकी बैटरी अच्छे से मेंटेन हो। टिप नंबर टू है guys, don't use a case while charging. ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए अब यहाँ पे दो टाइप के केस है मेरे पास, एक है ये राइनो शील्ड का केस, दूसरा है टोटेम का केस। अब ये दोनों केसेस पे आप देखेंगे तो यहाँ पे हीट को बाहर निकलने के लिए चांस बहुत ही कम है और आप एक एडिशनल इंसुलेशन का लेयर यहाँ पे अपने फोन पे लगा रहे हो। सिलिकॉन वाला केस है और ये जो क्लियर केस है, ये दोनों के ऊपर। अब ये केसेस जो है हमारे फोन पे बहुत जरूरी भी होते हैं क्योंकि हमको ड्रॉप प्रोटेक्शन देते हैं। फोन एक बार को गर्म हो गया, बैटरी थोड़ी खराब हो गई तो चलेगा, लेकिन फोन का कांच जो है आगे पीछे वाला वो टूटना नहीं चाहिए क्योंकि वो बहुत ज्यादा ही महंगा होता है। तो इसलिए केस लगाना बहुत जरूरी है। और मैं भी अपने फोन पे जो है पर्सनली ये राइनो शील्ड के एकदम टफ वाले जो केसेस है ये इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन जब आप चार्ज पे लगाओ अपने फोन को तो केस जो है वो निकाल लेना ताकि आपका फोन जो है जितना हो सके उतना ठंडा रहे। अब अगर आप फोन का केस बार बार निकालना नहीं चाहते, आपको इरिटेट होता है वो चीज से, तो ये हमारी अगले टिप जो है आपके काम आएगी। अगली टिप है कि आप एक परफोरेटेड बैक वाला केस इस्तेमाल करें। अगर आपको यहाँ पे नजर आ रहा है ठीक से तो इसके अंदर जो है छोटे छोटे से होल्स दिए हुए हैं और यहाँ पे भी कुछ मटेरियल्स का इस्तेमाल किया गया है जो हीट को डिसिपेट करता है। ये देख सकते हैं आप इस केस का बॉक्स, और बिल्कुल भी इन्होंने इस वीडियो को स्पॉन्सर नहीं किया, बस बता रहा हूँ कि यहाँ पे देख सकते हैं कैसे लेयर्स का इन्होंने इस्तेमाल किया है ताकि आपका केस जो है वो ठंडा रहे। तो ये जो केस है ये एक कंपनी का है टोटेम का, जिसका नाम है ग्राफीन। ये केस का नाम ग्राफीन है और इसका एक कूपन कोड भी है जो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप केस को परचेज कर सकते हैं और कूपन कोड अप्लाई करके फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल सकता है। मैं इनका अफिलिएट पार्टनर हूँ, डेफिनेटली राइनो शील्ड, टोटेम और दूसरे केसेस जो है उनके सेल्स पे मुझे जो है कुछ कमीशन मिलता है, लेकिन उसमें आपका कोई नुकसान नहीं है और ये उन्होंने स्पॉन्सर भी नहीं किया है। लेकिन ये केस एक्चुअल में यूजफुल है और जब ये आपके आईफोन पे लगा होता है तो हीट को यहाँ से जो है बाहर निकलने में काफी मदद करता है। तो समर्स के लिए स्पेशली मैंने इस केस को बाहर निकाला है बॉक्स में और मैं इसको अपने आईफोन पे अभी यूज कर रहा हूँ। बस इसका एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि ये मैग सेफ केपेबल केस नहीं है। तो यहाँ पे पीछे कोई मैग सेफ वाली एक्सेसरी आप चिपकाएंगे तो वो चिपकेगी नहीं। जैसे कि ये बेल्किन का मैक्स है बैटरी पैक है, यहाँ पे चिपकेगा नहीं, इस तरीके से गिर जाएगा, लेकिन वायरलेस चार्जिंग जरूर देगा ये आपको। आपके आईफोन को अच्छी तरीके से मेंटेन करने के लिए समर में जो हमारी अगली टिप है वो बहुत ही काम की टिप है। आईफोन जो है ये 20 वॉट से लेके 27 वॉट तक की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। जब अपने आईफोन को चार्जिंग पे लगाए तो मेक श्योर के वो ज्यादा गर्म ना हो। 30% पे भी जब अपने आईफोन को आप चार्जिंग पे लगाएंगे, कुछ देर के बाद अगर आप देखते हो 5 से 10 मिनट के बाद तो बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है। अगर आपका आईफोन गर्म होता है और आईफोन को टच करने में आपको झटके लग रहे हैं तो प्लीज आपके चार्जर को स्विच ऑफ कर दो, क्योंकि इससे आपका फोन जो है बहुत जल्दी अपनी बैटरी लूज करता है। आपके आईफोन के चार्जर को स्विच ऑफ करने के बाद 5 मिनट रुकने के बाद आपका आईफोन ठंडा हो जाएगा अपने आप ही, और फिर उसको आप चार्जिंग ऑन कर दो, फिर उसके बाद वो जो है ज्यादा करके गर्म नहीं होगा।
अब ये मिस्टेक जो है कॉमन है और बहुत लोग ये गलती करते हैं। अगर आपकी गाड़ी इस तरीके से धूप में खड़ी है तो ये गलती कभी भी मत करना। इस तरीके से धूप में खड़ी हुई गाड़ी में बैठकर इमीडिएटली फोन को कभी भी आपको चार्जिंग पे नहीं लगाना है। क्यों नहीं लगाना है? क्योंकि कार का जो ग्लास है इसकी वजह से अंदर ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से अंदर बहुत ज्यादा हीट हो जाती है। अगर बाहर 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है तो अंदर हो सकता है 50 डिग्री हो। इसमें आपके फोन की बैटरी खराब होने का बहुत ज्यादा चांस होता है। गाड़ी में बैठ के सबसे पहले क्या करना है आपको, कार को कर लीजिए ऑन, विंडोज को रोल डाउन कर लीजिए अपने, आपके कार के एसी को फुल ब्लास्ट पे कर दो और कार जब अंदर से एक्चुअल ठंडी हो जाए, आपको भी ठंडा फील होने लगे, उसके बाद अपने आईफोन को सेफली चार्ज पे लगा दो। अगली टिप भी हमारी कार से रिलेटेड ही है। कभी भी अपने आईफोन को या किसी भी फोन को अपने कार में छोड़कर बाहर मत जाओ। लोगों को ही मंदिर मस्जिद जाना होता है तो फोन को सिंपली अपने ग्लव बॉक्स में डाल के इस तरीके से इसको बंद करके चले जाते हैं। और अगेन यहाँ पे वही ग्रीन हाउस इफेक्ट काम करता है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपका फोन ओवर हीट तो हो ही सकता है, साथ ही फट भी सकता है। तो बिल्कुल भी ये काम कभी मत करना।
अब जो हमारी अगली टिप है ये गेमर्स के बड़े काम की है और साथ ही उन लोगों के काम की है जिनको बिल्कुल भी वो जो मैंने ट्रिक बताया था ना कि आपको चार्जर लगाने के बाद उसको ऑफ कर देना अगर फोन गर्म होता है, ये सब झमेला नहीं करना है। तो ये स्मार्टफोन कूलर एक आता है, बहुत ही सस्ती चीज है, हजार ग्यारह सौ का मिल जाता है Amazon पे, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ अपने फोन के लिए, इसको मैंने टेस्ट भी किया है, काफी रील्स वगैरह भी इसमें बनाई है। इसके बॉटम में जो एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है जिसमें आपको इसके साथ आया हुआ चार्जर जो है कनेक्ट कर देना है, चार्जिंग पे लगा के रखना होता है। आप पावर बैंक से भी इसको पावर कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक आरजीबी लाइट आ गई और यहाँ पे इसका फैन जो है घूमना शुरू हो गया। ये एक्चुअल में आपके फोन को ठंडा कर देता है। आईफोन, एंड्रॉइड फोन सभी पे काम करता है। और आईफोन के बैक पे जो है इस तरीके से ये क्लैंप हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ये क्लैंप हो गया और अब आप इस पे गेम खेलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको चार्जिंग पे लगाइए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल भी आपके फोन को हीट होने नहीं देता। जब आपका फोन रूम टेम्परेचर पे होता है और आप गेम खेलना शुरू करते हो तो 10 डिग्री तो आसानी से उसका जो टेम्परेचर है बढ़ जाता है, लेकिन ये जो कूलर है उसको मेंटेन करता है रूम टेम्परेचर के ऊपर ही। ये काफी सही चीज है और आपके फोन को डैमेज होने से डेफिनेटली बचाएगा। नेगेटिव पॉइंट ये है कि इसमें ये वायर जो है आपको कनेक्ट करनी होती है जो इसको पावर देती रहे। अगली टिप हमारी दोस्तों उन लोगों के लिए है जो कुछ ज्यादा ही खुराफाती दिमाग लगाते हैं कि फोन अगर गर्म हो जाता है उनका, खास करके आईफोन यूजर, तो अपने आईफोन को ले जाके जो है रेफ्रिजरेटर में यानी कि फ्रिज में रख देते हैं कुछ देर के लिए। ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि अचानक जो है आप उसको इतने लो टेम्परेचर पे लेके जाते हो, उसके बाद बाहर निकालते हो, उसके अंदर कंडेंसेशन हो सकता है, पानी जमा हो सकता है आपके आईफोन के अंदर, जो उसके इंटरनल पार्ट्स को, मदरबोर्ड वगैरह को खराब कर सकता है। तो ये काम बिल्कुल भी मत करना कभी। और हमारी आखिरी टिप उन लोगों के लिए गाइस जो बहुत ज्यादा वायरलेस चार्जिंग का इस्तेमाल करते हैं। वायरलेस चार्जिंग कन्वीनियंस प्रोवाइड करती है, वायरलेस चार्जिंग आपके कार में होती है। वायरलेस चार्जिंग के लिए आप मैगसेफ बैटरी पैक लेते हो, लेकिन जब हीट होती है पीक पे तब आप अवॉइड करो उसको। एसी रूम में अगर आप वायरलेस चार्जिंग का इस्तेमाल करते हैं तो कोई इशू नहीं है, कार में करते हैं तब भी ठीक है, लेकिन अदरवाइज बाहर जाने के टाइम पे आप फोन घर पे ही चार्ज करके चले जाएंगे, इस समर के अंदर तो ज्यादा सही रहेगा, क्योंकि ये वायरलेस चार्जर जो है ये काफी ज्यादा हीट प्रोड्यूस करते हैं वाइल चार्जिंग। चाहे कोई भी वायरलेस चार्जर हो, स्टैंड वाला हो, ये बैटरी पैक हो, तो वो चीज को थोड़ा आउटडोर्स में आप लोग अवॉइड कीजिए। तो गाइस ये थी मेरी आईफोन की Summer Tips, जिसमें आप ये डूज एंड डोंट्स को अगर प्रॉपर्ली फॉलो करेंगे तो आपके आईफोन की जो बैटरी हेल्थ है वो भी मैक्सिमम कैपेसिटी पे मेंटेन कर पाएंगे। आप इसमें से कौन सी टिप्स इस्तेमाल करेंगे, कौन सी नहीं करेंगे, कौन सी आपको जो है इसमें बेवकूफी लगती है, ये भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.